तो फ्रेंड्स, अगर आपको आईपीएल की अच्छी नॉलेज है, क्रिकेट के आपके पास अच्छी स्किल्स हैं, तो आप इन स्किल्स का यूज़ करके आईपीएल से पैसे कमा सकते हैं। इसके लिए मैं आज आपको एक फैंटेसी क्रिकेट एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं, जिसका नाम है My 11 circle. सबसे पहले मैं आपको इसका पेमेंट प्रूफ दिखा देता हूं। जैसा कि हम यहाँ पे My 11 circle एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो सबसे पहले हम मोर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, देन उसके बाद हम यहाँ पे विड्रॉ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे विड्रॉल हिस्ट्री में जाएंगे और आप यहाँ पे देख पाएंगे कि हमने यहाँ पे एक बार टू हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे विड्रॉ किया है और एक बार हंड्रेड रुपीज़ विड्रॉ किया है। और अभी भी मैं आपके सामने यहाँ पे विड्रॉ अमाउंट करने वाला हूँ। तो जैसा कि हम यहाँ पे विड्रॉ के ऑप्शन पे जाते हैं और रिक्वेस्ट विड्रॉल के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा टू ट्वेंटी रुपीज़ यहाँ पे जो है वो विड्रॉल बैलेंस है। हम यहाँ पे विड्रॉ कर सकते हैं इसे, लेकिन मैं यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ एंटर करूँगा। हंड्रेड रुपीज़ एंटर करने के बाद आप यहाँ पे बहुत सारे तरीकों से पैसे जो है वो विड्रॉ कर सकते हैं। आपको यहाँ पे अपनी U P I I D enter करनी है, देन उसके बाद जो है आप अपनी यू पी I D के थ्रू अपने बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, या फिर आप अपना bank account number, I F S C code ये सब एंटर करके भी अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं पैसे। तो जैसा कि हमने यहाँ पे अपनी U P I I D enter की है जो कि हमारे गूगल पे अकाउंट की है, तो हम सिंपल इसे सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे विड्रॉ का ऑप्शन मिल जाता है। विड्रॉ के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे जो हमारी रिक्वेस्ट है वो चली जाती है और इंस्टेंट हमारे बैंक अकाउंट में पैसे जो हैं वो ट्रांसफ़र हो जाते हैं। आप यहाँ पे देख पाएंगे कि कुछ ही सेकेंड्स में यहाँ पे जो है विड्रॉल सक्सेसफुल आ जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि विड्रॉल सक्सेसफुल हो चुका है। 214 पे हमने यहाँ पे रिक्वेस्ट भेजी और 214 पे ही हमें यहाँ पे जो हमारा अमाउंट है वो हमारे गूगल पे अकाउंट में हमें रिसीव हो चुका है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। चलिए मैं आपको यहाँ पे अपना गूगल पे का अकाउंट भी यहाँ पे ओपन करके दिखा देता हूँ। देन हम यहाँ पे गूगल पे अकाउंट में जाएंगे और यहाँ पे अपना पासवर्ड एंटर करने के बाद हम यहाँ पे शो ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में जाएंगे। शो ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में आने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कैश फ्री पेमेंट्स के थ्रू हमें यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ जो है वो हमारे बैंक अकाउंट में विड्रॉ हो चुके हैं। और उसी के साथ आप यहाँ पे पहले भी देख सकते हैं कि यहाँ पे आर जेड पी एक्स की तरफ से हमें टू हंड्रेड रुपीज़ मिले थे और हंड्रेड रुपीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये भी हमें रम्मी सर्कल यानी कि My 11 circle एप्लीकेशन की तरफ से मिले हैं। सो, इस तरीके से जो है आप अपना विड्रॉ अमाउंट जो है अपने बैंक अकाउंट में या फिर अपने पेटीएम वॉलेट में भी ले सकते हैं। लेकिन किस तरीके से आपको My 11 circle एप्लीकेशन पे अपना अकाउंट बनाना है और किस तरीके से कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना है और कैसे आपको अपना जो जिस भी कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करेंगे उसमें विन करना है, वो भी पूरा प्रोसेस पूरे स्टेप्स मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको My 11 circle एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। उस लिंक पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके का पेज आएगा। यहाँ पे आपको डाउनलोड नाउ का ऑप्शन मिलेगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपकी जो फाइल है My 11 circle की, ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। आपको सिंपल थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो भी आपने फाइल डाउनलोड की होगी उस पर क्लिक करना है। देन क्लिक करने के बाद आपको My 11 circle एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है अपने मोबाइल में। इंस्टॉल करने के बाद देन उसके बाद आपको सिंपल इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद My 11 circle एप्लीकेशन का पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है। तो यहाँ पे आपको रजिस्टर हेयर का ऑप्शन मिलेगा। रजिस्टर हेयर के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना Email ID and mobile number enter करना है, जैसा कि हम यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर करते हैं। देन उसके बाद आपको यहाँ पे रजिस्टर फॉर फ्री के ऑप्शन पे क्लिक करना है, तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर कर देना है और वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करके आपका जो अकाउंट है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। अकाउंट क्रिएट होने के बाद आपके सामने इस तरीके का होम पेज आ जाएगा। आपको यहाँ पे अपकमिंग लाइव कंप्लीटेड मैचेस देखने को मिल जाएंगे जो भी होंगे, और उसी के साथ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आज जो मैच है वो है मुंबई वर्सेस हैदराबाद का। तो आप जैसा कि इस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं किसी भी, तो आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत सारे कॉन्टेस्ट आ जाएंगे अलग अलग प्राइस में। आपको यहाँ पे एंट्री फ़ी एंटर करनी होगी, जैसा कि आप यहाँ पे फर्स्ट कॉन्टेस्ट देख सकते हैं जिसमें कि आपको टेन रुपीज़ एंट्री फ़ी देनी होगी और यहाँ पे आप इसमें पार्टिसिपेट कर लेंगे तो आपका जो विनिंग अमाउंट होगा वो होगा यहाँ पे फिफ्टी रुपीज़। तो उसी के साथ आपको यहाँ पे बहुत सारे मैचेस देखने को मिल जाएंगे। आप यहाँ पे वन फिफ्टी वाला ज्वाइन करते हैं तो यहाँ पे आपका जो विनिंग अमाउंट रहेगा वो सिक्स हंड्रेड रहेगा। उसी के साथ यहाँ पे आपको जो मेगा कॉन्टेस्ट देखने को मिलता है उसमें अगर आप फोर्टी नाइन रुपीज़ की एंट्री करते हैं तो आपका जो विनिंग अमाउंट होगा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि five lakh plus iPhone S C. तो यहाँ पे इस तरीके से जो है विनिंग अमाउंट देखने को मिल जाता है। लेकिन मैं आपको यहाँ पे रिकमेंड करने वाला हूँ कि आपको किस तरीके का जो कॉन्टेस्ट है वो पार्टिसिपेट करना है जिसमें कि आपके विनिंग चांसेस 80-90% रहते हैं। तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा हेड टू हेड। तो आप सिंपल हेड टू हेड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप जो है यहाँ पे जितना भी अमाउंट एंटर करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। आप यहाँ पे कम से कम कर सकते हैं सिक्सटीन रुपीज़ और यहाँ पे ट्वेंटी रुपीज़ अगर आप करना चाहते हैं स्टार्टिंग में तो वो आप इस तरीके से खेल सकते हैं। यहाँ पे आप 89 करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें दो ही टीम होगी, एक आपकी और एक आपके अपोजिट जो भी टीम होगी आपको उसे बीट करना है। तो टीम क्रिएट करने के लिए आपको क्रिएट योर टीम के ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपके सामने इन टीम्स के सभी प्लेयर्स आ जाएंगे। तो जो भी यहाँ पे प्लेयर्स आपको अच्छे लगे कि आज ये जो प्लेयर्स हैं ये चलने वाले हैं तो उन्हें आपको सेलेक्ट कर लेना है। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे रैंडमली किसी भी प्लेयर को सेलेक्ट कर लेता हूँ, लेकिन आप अपने हिसाब से यहाँ पे प्लेयर्स को सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए हम यहाँ पे अब ऑलराउंडर्स को ले लेते हैं, देन उसके बाद हम यहाँ पे बॉलर्स को ले लेते हैं। बॉलर्स को लेने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे यहाँ पे जो क्रेडिट्स लिमिट रहती है वो 100 पॉइंट्स की होती है और 100 पॉइंट्स में ही हमें 11 प्लेयर्स लेने होते हैं। तो हमने यहाँ पे 11 प्लेयर्स ले लिए हैं। देन उसके बाद आप यहाँ पे टीम प्रीव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करके अपनी टीम देख सकते हैं। देन उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको कोई भी एक कैप्टन और वाइस कैप्टन चूज़ कर लेना है, जिससे कि कैप्टन के जो पॉइंट्स होते हैं वो टू एक्स होते हैं और वाइस कैप्टन के वन पॉइंट फाइव एक्स होते हैं। तो आपको सिंपल इसे सेव कर लेना है। सेव करने के बाद जिस भी आप कॉन्टेस्ट को पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो सिंपल आपको उस कॉन्टेस्ट पे ज्वाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। ज्वाइन के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपका जो कॉन्टेस्ट है उसमें आप पार्टिसिपेट कर लेंगे। आप यहाँ पे माई कॉन्टेस्ट में आएंगे तो माई कॉन्टेस्ट में आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने ये जो कॉन्टेस्ट है इसमें पार्टिसिपेट कर लिया है। और यहाँ पे जो है जब आप अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे तो यहाँ पे आपको फर्स्ट डिपॉजिट पे कैश बोनस भी मिलता है, जो कि आप जब भी किसी भी मैच में किसी भी कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करेंगे उसका कुछ ना कुछ कैश बोनस आपके अकाउंट में यहाँ पे एंटर हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है आप अपना टीम बना सकते हैं, अपने कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो है कि आपको यहाँ पे किसी भी मैच में ज्वाइन होने के लिए यहाँ पे कुछ अमाउंट ऐड करना होगा। उसके लिए आपको ऊपर ऐड कैश का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो सिंपल आप यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने चूज अमाउंट का ऑप्शन आ जाएगा। लेकिन जब आप फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करेंगे तो यहाँ पे आपको कैश बोनस वाला पेज देखने को मिलेगा, जिसपे कि आप हंड्रेड रुपीज़ पे फिफ्टी रुपीज़ का कैश बोनस मिलेगा और यहाँ पे टू हंड्रेड पे वन फिफ्टी का देखने को मिलेगा, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। एंड then उसके बाद जो है आपको किस तरीके से विड्रॉ करना है जो भी आपका विनिंग अमाउंट होगा, तो उसके लिए आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शन देखने को मिलता है मोर का। आपको सिंपल मोर के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अकाउंट डिटेल्स का ऑप्शन देखने को मिलता है। अकाउंट डिटेल्स में आने के बाद आपको माई अकाउंट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको प्रोफाइल के ऑप्शन पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी वो आप आसानी से वेरीफाई करवा सकते हैं। लेकिन केवाईसी वेरिफिकेशन किस तरीके से होगी इसकी आपको सिंपल रिवाइज डॉक्यूमेंट पे मैं अगर क्लिक करता हूं तो आप यहां पे देख सकते हैं कि आप अपने Aadhaar card, driving licence, voter ID card से अपनी केवाईसी वेरिफिकेशन कर सकते हैं। और जिस भी बैंक अकाउंट में आप अपने अमाउंट लेना चाहते हैं, विड्रॉ अमाउंट लेना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट ऐड करना है और सिंपल अपनी या फिर यूपीआई आईडी एंटर कर देना है। तो उसके लिए आप रिक्वेस्ट विड्रॉल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे यूपीआई का ऑप्शन देखने को मिल रहा है और बैंक अकाउंट, बैंक अकाउंट में आप अपना बैंक अकाउंट ऐड करेंगे तो यहाँ पे आप जो है अपने बैंक अकाउंट में सीधा विड्रॉल ले सकते हैं। सो गाइस, बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है, जेन्युइन एप्लीकेशन है। तो जो भी मैंने आपको बताया कि अगर आप यहाँ पे स्टार्टिंग में हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करते हैं तो यहाँ पे जो आपके विनिंग चांसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस एप्लीकेशन का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो डिस्क्रिप्शन में जाके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।